बूर्णिंग गाइस हम नाइट में जल्दी सो भी नहीं पाया है और थाई तो बजी के दाफ लग के वीडियो के लिए और अभी जो साथ बज के चालिस मिनट हो है टाइम और अभी भी रावान हमारा कंप्लेट नहीं है और साम को जलना है देखिए मैं दिखाये तो आंको कि चुका रावान है यह देखिए फ्रेंस अभी वी वर्क चली रहा है रात को बंद हो गया था अब फिर से एक बार शार्ट कर दिये सबने चाना सपानी करके अभी ठीक है ड्रेसे वगर सपहने लेकिन अभी तलवार और भालाला सपाकी है और सिर जैसे कि सभी फ्रेंट इसे पार जो चली बड़े रावाण के उपर मोझे त्लियाता है तो उस चीज़ को इसका सब्दीफता है शर्ट से भी थोड़ा छोटा हो गए था बाकी ठीक है फ्रेंस देवी उतना मज़ा नहीं था नाइट में जो भी था बहुत बहुत अच्छा था मैं नाइट में करने पाया मुझे बहुत नीन आ रहा था तो बस अब आगे में बस आते जाओंगा और सभी वर्का सभी भी काम में लागे जए चले ठीक है फ्रेंस मिलते थोड़ा देर में तो फाइनली गाइज रावन जो है बनकर पूरा तयार हो गया है हाथ में तलवार और अपना जो धाल वागए सब चीज पकड़ के वो बिल्कुल तयार है लड़ाई के लिए राम जी के साथ लेकिन अंत में क्या होगा सब तो जानती हो फ्रेंस सचाई की जीत है उसे कोई ही रोख सकता तो वही होगा और रावन आखिर का लास्ट में जलेगा और मैं पहले आपको रावन का दृष्य कि तैयार होने के बता अक्च्वल में लग कैसे रहे देखिए फ्रेंस बहुत ही गजब का लग रहा है और मैं बता दूं कि उसके हाथ में तलवार और एक साइड जो है ढाल पकड़ा हुआ है वो मैं आपको जूम करके दिखाता हूं मैं देखिए बहुत ही अच्छा लग है लेकिन विचला साम को जलेगा इसलिए कहा है फ्रेंस की चाहे जो भी रहे अपना आदा तो हार या सब के लिए अच्छा रखना चीए और रावा ने यही चीज़ अपना बहुत घटिया रखा इसलिए हश्र होता है फ्रेंस बाकि यह भी एक तरह से बोला जाए तो गलती करने से बहुत महंगा पड़ी है फ्रेंस और वह गलती आप सभी जानते हो मैं दोहराना नहीं चाहता तो फ्रेंस बस यह तो हुआ तयारी का मैं साम को पुरा जब मेला अच्छे से भरा जागा ना तो मैं एक वीडियो बनाऊंगा और उससे भी अप्लेट करूंगा और अभी देखिए फ्रेंस सब तरफ तोरान वगयरा सब अच्छे से लग चुके हैं अभी यह जो इस्टेज यह भी बहुत इच्छे से तयार हो चुका है और बस कुछ देरों के बाद अभी जो टाइम हुआ है ग्यारा बच चुका है तो बस कुछ चानों के बाद बाद में करो थोड़े जेर बाद